Welcome to educationjet. हमारे सभी भावी अध्यापक बंधुओं का educationjet में स्वागत है। आप सभी के बेहद डिमांड तथा प्यार के कारण मैं आज से uPTET, CTET, REET की कक्षाएं पुनः शुरू करने जा रहा हूं। PDF के लिए हमारे TELEGRAM GROUP से जुड़ें, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। कक्षाएं बिल्कुल फ्री हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो बस केवल एक काम करें, आप चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दें तथा बेल आइकन पर क्लिक कर दें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं आपके पास उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। बहुत प्रयास करने के बाद बहुत ही बेसिक के साथ मैं ये वीडियो लेकर आया हूं। सुझाव के लिए कमेंट करें और मैं इसी तरीके से सभी सब्जेक्ट्स के वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आता रहूँगा। टाइम ना वेस्ट करते हुए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं मनोविज्ञान का परिचय। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे मनोविज्ञान का परिचय। तो इसका पहले हम लोग क्या देख लेते हैं, इतिहास देख लेते हैं कि मनोविज्ञान ये शब्द कैसे आया, कहाँ से आया। तो ये हम लोग सबसे पहले देखते हैं। तो सामान्य रूप से मनोविज्ञान सभ्यता युग के प्रारंभ से ही नहीं था, मनोविज्ञान पहले से ही नहीं था, ठीक है, इसको बाद में ये आया। शुरुआत में लोग क्या करते थे, ईश्वर के अस्तित्व के बारे में ही अध्ययन किया करते थे, ठीक है। लेकिन पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व में एक विद्वान आए सुकरात, ठीक है। इसके पांच पांचवी शताब्दी में एक विद्वान आए सुकरात। तो सुकरात ने ही जो किया, सर्वप्रथम अपने विचारों में मनुष्य के बारे में अध्ययन की विषय वस्तु को स्वीकार किया, यानी फर्स्ट पर्सन सुकरात थे, ठीक है। और सुकरात ने बोला क्या, मनुष्य को मनुष्य का भी अध्ययन करना चाहिए, ये सुकरात का वर्ड है। अब प्लेटो के शिष्य जो थे अरस्तु थे, ठीक है, ने सर्वप्रथम दर्शन शास्त्र में आत्मा के अध्ययन नाम से आधुनिक मनोविज्ञान की प्राचीन नींव डाली थी। तो सबसे प्राचीन नींव किसने डाली थी? इसने डाली थी अरस्तु ने। इसी कारण से अरस्तु को मनोविज्ञान का क्या बोला जाता है, जनक बोला जाता है। और अरस्तु थे कौन? ये प्लेटो के शिष्य थे, प्लेटो के शिष्य थे, ठीक है। उसके बाद हम देखें, कार्ल सनिक नामक विद्वान के अनुसार मनोविज्ञान का वास्तविक जनक किसको माना जाता है? प्लूटो को माना जाता है, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, इसमें कुछ हम लोग महत्वपूर्ण बिंदु देख लेते हैं जो एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और uPTET में, CTET में ये आ भी रखे हैं इसमें से। तो देखते हैं, पहला, मनोविज्ञान का आदि जनक किसे मानते हैं? अरस्तु को। आधुनिक मनोविज्ञान का जनक किसको मानते हैं? विलियम जेम्स को।
अमेरिकन मनोविज्ञान का जनक किसको मानते हैं? विलियम जेम्स को ही मानते हैं। मनोविज्ञान का जनक किसको मानते हैं? अरस्तु का। ठीक है, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक किसको मानते हैं? विलियम वुंट को। ये टेट 2014 में भी आ रखा है। ठीक, उसके बाद किशोर मनोविज्ञान का जनक किसको मानते हैं? स्टैनले हॉल को। ठीक, शिक्षा मनोविज्ञान के जनक किसको मानते हैं? थर्नडाइक को। ठीक, अब देखते हैं विभिन्न वंशों से मनोविज्ञान का अध्ययन दर्शन शास्त्र की शाखा के रूप में हो रहा था। सबसे पहले क्या था, मनोविज्ञान का अध्ययन किससे में करते थे? दर्शन शास्त्र की एक शाखा के रूप में करते थे। लेकिन अमेरिकन मनोवैज्ञानिक कौन थे? विलियम जेम्स, जिसका हमने अभी ये देखा ना, विलियम जेम्स, ठीक, ने दर्शन शास्त्र से मनोविज्ञान को अलग किया। ये भी टेट में पूछ रखा है क्वेश्चन। ठीक है, तो जो भी इसमें दिए हुए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, पूछे हुए आप गए क्वेश्चन और पूछे जा सकते हैं, उन सब का कलेक्शन है इसमें। तो मनोविज्ञान के लिए सबसे पहले अंग्रेजी में क्या शब्द यूज हुआ था? साइकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया गया। नेक्स्ट देखते हैं इसमें, साइकोलॉजी, साइकोलॉजी दो ग्रीक या यूनानी शब्दों से मिलकर बना होता है। पहला क्या है? साइकी, जिसका अर्थ क्या होता है? आत्मा। दूसरा है लोगस, जिसका अर्थ होता है अध्ययन। यानी हम इसको क्या बोल सकते हैं? हम इसको बोल सकते हैं आत्मा का अध्ययन। ठीक, साइकोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? रुडोल्फ गोइकले। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो सबसे पहले किसने की, किया था इसका शब्द का उपयोग? रुडोल्फ गोइकले ने। अपनी पुस्तक, इनकी पुस्तक क्या थी? साइकोलॉजिया। इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी साइकोलॉजिया। इस यात्रा के बाद मनोविज्ञान आत्मा के अध्ययन की दिशा में अग्रसर अग्रसर हुआ। ठीक है, तो पहला हमारा क्या है? आत्मा का अध्ययन मनोविज्ञान। फर्स्ट पॉइंट देखते हैं। जब देकार्ते नामक देकार्ते नामक विद्वान ने मनोविज्ञान के अध्ययन को भौतिक शास्त्र से जोड़ने का प्रयास किया था तो उनका क्या विरोध किया गया था? कौन-कौन विद्वानों ने किया था? लॉक ने, कांट ने, हॉब्स ने। ये भी सब क्या है, एग्जाम में ये सब पूछते हैं किस किस ने विरोध किया था। ठीक, नेक्स्ट, और कई सवाल भी उठाए थे। किसने सवाल उठाए थे? ये लॉक, कॉन्ट और हॉब्स ने। उन्होंने क्या क्या पूछा? पहला तो उन्होंने पूछा आत्मा क्या है भाई, कहाँ है, स्वरूप क्या है, आदि सवाल, जिससे आत्मा का स्वरूप स्पष्ट नहीं हुआ। जब इन्होंने ये क्वेश्चन पूछे तो ये डिफाइन नहीं कर सके, ठीक है। तो जिससे क्या हुआ, जिस कारण आत्मा का अध्ययन क्या हो गया कि परिभाषा क्या हो गई, अमान्य हो गई। उसके बाद क्या आई, दूसरी आई मन या मस्तिष्क का विज्ञान, मनोविज्ञान को कहा गया। इसमें क्या हुआ, सत्रहवीं शताब्दी में यह परिभाषा इटली के दार्शनिक पाम्पोनाजी द्वारा दी गई। किसने दिया था? पाम्पोनाजी। इसका समर्थन किसने किसने किया था? हॉब्स, लॉक, कांट, इनने इसका समर्थन किया था। अठारहवीं शताब्दी को मनोविज्ञान का अंधकार युग कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछ भी रखा है, क्योंकि इस काल में कोई विशेष कार्य नहीं हुआ था। तो यानी अंधकार का युग कब कहा जाता है? अठारहवीं शताब्दी को। अब देखते हैं तीसरा, चेतना का विज्ञान मनोविज्ञान को कहा गया। जब मनोविज्ञान का अध्ययन मन से संतुष्ट नहीं हुआ तो अमेरिकन विद्वान विलियम जेम्स, इनका बहुत योगदान है, ने मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान माना। वह दर्शन शास्त्र शाखा से मनोविज्ञान को अलग कर दिया। पहले क्या था, मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र में पढ़ते थे। उसके बाद इन्होंने किसने, विलियम जेम्स का बहुत ही बड़ा रोल है, जिन्होंने क्या किया, दर्शन शास्त्र से मनोविज्ञान को अलग ही कर दिया। नेक्स्ट देखते हैं, इसी कारण विलियम जेम्स को आधुनिक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है, इसीलिए कहा जाता है, ठीक है। विलियम जेम्स के अनुसार क्या था, चेतना ही जीवन है, जीवन ही चेतना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये पूछता भी है। इनका समर्थन किसने किसने किया था? वुंड ने, जेम्स सली ने, किचनर तथा चैडविक चैडविक ने किया था, चैडविक ने किया था, ठीक है। ये सभी विद्वान संरचनावादी कहलाए। ये सब विद्वान क्या कहलाते हैं? संरचनावादी। अब देखो, चेतना का अभिप्राय सबसे कम समय तक प्रचलित रहा। ये जो दिया था विलियम जेम्स ने, चेतना का अभिप्राय बहुत ही कम समय तक रहा। अब देखते हैं, विलियम विद्वान थे विलियम मैकडूगल। विलियम मैकडूगल ने अपनी पुस्तक द आउटलाइन ऑफ फिजियोलॉजी, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछ लेता है कभी कभी कि द आउटलाइन ऑफ फिजियोलॉजी किसने लिखी, तो विलियम मैकडूगल, ठीक है, ने चेतना शब्द की पृष्ठ 16, इनकी जो पुस्तक थी उसकी, उसमें उन्होंने क्या किया था, पृष्ठ 16 पर चेतना शब्द की बहुत ही कड़ी निंदा भी की है, ठीक है, इस पुस्तक में लिखा गया है, ठीक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से आप लोग देख लें। सिगमंड फ्रायड ने चेतना को बर्फ के टुकड़े के आधार पर परिभाषित किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये पूछ भी रखा है। सिगमंड फ्रायड ने कहा कि चेतन भाग जो होता है एक बटे दस होता है और अर्ध चेतन, चेतन या अचेतन भाग कितना होता है, नौ बटे दस होता है। यानी दस में से नौ भाग केवल क्या होता है, अचेतन ही होता है, केवल चेतन जो है दस में से एक ही भाग होता है, ठीक। उसके बाद और क्या, मनोविज्ञान को क्या कहा गया, व्यवहार के अध्ययन कहा गया। यह कब कहा गया, बीसवीं शताब्दी में विद्वान, किस विद्वान ने, वाटसन द्वारा दिया गया वह मनोविज्ञान को सकारात्मक विज्ञान कहा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, वाटसन को चमकता सितारा वैज्ञानिक या व्यवहार का पिता की उपाधि दी जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछ सकता है। इनका समर्थन किसने किसने किया था, मैकडूगल ने, थार्नडाइक ने, स्किनर ने तथा क्रो एंड क्रो ने किया था। मनोविज्ञान की अर्थ यात्रा परिभाषा वुडवर्थ ने दिया, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसका ये डायग्राम भी देख लेते हैं। तो सबसे नीचे क्या है, आत्मा, मन, चेतना, देन व्यवहार। अब देखते हैं नीचे से ऊपर की तरफ। सबसे पहले मनोविज्ञान ने अपनी आत्मा का त्याग किया, फिर मन का त्याग किया, फिर चेतना का त्याग किया और वर्तमान में यह व्यवहार की विधि को स्वीकार करता, और ये इस समय इस विधि को स्वीकार करता है, ठीक है। मनोविज्ञान का विषय चेतना है, किसका मत है, किसने दिया था ये, विलियम जेम्स ने। मनोविज्ञान का विषय आत्मा है, ये किसका मत है, प्लेटो का। नेक्स्ट देखते हैं, मनोविज्ञान आचरण एवं व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है, मैकडूगल ने दिया था, ठीक। अब देखिए बहुत important, national society of college teachers of education संस्था कहाँ है, अमेरिका में। प्रथम आधुनिक शिक्षा मनोवैज्ञानिक कौन थे, थार्नडाइक। रिपब्लिक किसकी रचना है, प्लेटो की, 2013 में पूछ रखा है। शिक्षा मनोविज्ञान की सर्वाधिक व्यस्तनिष्ठ विधि क्या है, अंतर्दर्शन, यह भी 2011 में पूछ रखा है। आधुनिक मनोविज्ञान का अर्थ व्यवहार का विज्ञान, ये भी पूछ रखा है। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, किसने बोला था, स्किनर ने, ये भी बीटेट में, बिहार टेट में पूछ रखा है। नेक्स्ट देखते हैं शिक्षा मनोविज्ञान। अब देखते हैं शिक्षा शब्द की उत्पत्ति किससे हुई थी, संस्कृत की शिक्ष धातु से हुई।
ठीक है, शिक्षा का वास्तविक अर्थ क्या होता है? सीखना या सीखने की क्रिया। शिक्षा का व्यापक अर्थ जीवन में लगातार सीखना। शिक्षा शब्द के लिए अंग्रेजी में एजुकेशन शब्द का प्रयोग किया जाता है। एजुकेशन शब्द एजुकेटम से लिया गया है। एजुकेटम ये कैसा शब्द है? लैटिन भाषा का। ई का मतलब क्या होता है? अंदर से। डूको मतलब एजुकेशन की बात कर रहे हैं, ई और डूको का मतलब बाहर निकालना। अर्थात क्या हुआ? शिक्षा आंतरिक ज्ञान को वातावरणीय ज्ञान से जोड़ती है। बाल मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान किसका है? बालक का होता है। ये भी पूछ रखा है uPTET में 2014 में। ठीक, शिक्षा मनोविज्ञान को मानक विज्ञान भी कहते हैं, ये भी पूछ रखा है। शिक्षा विज्ञान को, शिक्षा मनोविज्ञान को मानक विज्ञान भी कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। शिक्षा मनोविज्ञान दो शब्दों से मिलकर बना है, शिक्षा और मनोविज्ञान। शिक्षा का अर्थ क्या होता है? व्यवहार का परिमार्जन या उन्नतशील। मनोविज्ञान का अर्थ क्या होता है? व्यवहार का अध्ययन, शिक्षा मनोविज्ञान। ठीक, व्यवहार के परिमार्जन उन्नतशील के लिए व्यवहार का अध्ययन करना, यानी शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ क्या हुआ? व्यवहार के परिमार्जन या उन्नतशील के लिए व्यवहार का अध्ययन। ठीक, जब शिक्षा में मनोविज्ञान को समाहित कर लिया जाता है तो शिक्षा मनोविज्ञान कहा जाता है। ये एक और डेफिनेशन है इसकी। ठीक है, एक और डेफिनेशन देखते हैं। मनोविज्ञान के नियमों तथा सिद्धांतों का जब हम शिक्षा के क्षेत्र में प्रयोग करते हैं तो उसे शिक्षा मनोविज्ञान कहते हैं। ठीक, अब देखिए आप, शिक्षा वह है जो मुक्ति दिलाए या सा विद्या या विमुक्तये। किसने बोला था? शंकराचार्य ने बोला था। मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना शिक्षा है। किसने बोला था? स्वामी विवेकानंद ने। नेक्स्ट, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करना ही शिक्षा है। ये अरस्तु का वर्ड है। मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान बाल केंद्रित शिक्षा। ठीक, शिक्षा मनोविज्ञान की सर्वाधिक व्यक्तिनिष्ठ विधि क्या है? अंतर्दर्शन विधि। ये uPTET 2011 में पूछा। अंतर्दर्शन विधि क्या होता है? इसमें विद्यार्थी या व्यक्ति के जीवन का इतिहास जानकर निष्कर्ष निकाला जाता है।
अब ये 2013 में यूपीटेट में पूछा हुआ क्वेश्चन, ये भी देखते हैं। रिपब्लिक पुस्तक के लेखक कौन थे? Plato. Emile and education Rousseau. The school and society John Dewey. Sandhya Vidhi Dayanand Saraswati. Next देखते हैं हम लोग। शिक्षा मनोविज्ञान की विधियां। शिक्षा मनोविज्ञान की कितनी विधियां हैं? तीन विधियां हैं। पहला निरीक्षण विधि, दूसरा प्रयोगात्मक विधि, तीसरा विवरणात्मक विधि। निरीक्षण विधि भी दो तरह की होती है, अंतर्दर्शन और बहिर्दर्शन। ठीक, शिक्षा मनोविज्ञान नामक पुस्तक किसने लिखी? एडवर्ड थॉर्नडाइक ने 1913 में। शिक्षा क्या है? जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, जीवन पर्यंत चलती है शिक्षा। उपनिषद का विषय क्या है? दर्शन है। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। दर्शन का विषय क्या है? आत्मा, जीव, जगत। मनोविज्ञान में व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, किसने बोला था ये? वाटसन ने। बाल मनोविज्ञान के अनुसार प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है। ठीक है, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, किसने बोला था ये? स्किनर ने बोला था। शिक्षा के तीन ध्रुव कौन कौन से हैं? शिक्षक, शिक्षार्थी, पाठ्यक्रम। ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछ भी रखा है ये। मनोविज्ञान मानव एवं पशु व्यवहार का विज्ञान है, किसने बोला था? मोर्गन ने। ठीक है, मनोविज्ञान की सबसे अधिक प्रयोग की जाने वाली विधि कौन सी है? निरीक्षण विधि। किसी भी चीज का निरीक्षण करके निष्कर्ष निकालना। मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान बाल केंद्रित शिक्षा का है। ठीक है, टीईटी 2016 में पूछ भी रखा है ये। भारत में आत्मा का प्रयोग किसमें किया जाता है? दर्शन शास्त्र में। ये भी बी टेट में पूछ रखा है। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत अच्छे तरीके से, क्योंकि ये क्वेश्चंस क्या होते हैं एक स्टेट के दूसरे स्टेट में इस तरीके से, या ctet के यूपी टेट में इस तरीके से जो है ये रिवाइज होते रहते हैं, इसलिए बहुत अच्छे ध्यान से इसको आप लोग कर लें। अब देखते हैं, क्रम दे रखा है काल का, तो काल जो है ये प्राचीन या ग्रीक युग, दूसरा है मध्य युग, तीसरा है आधुनिक युग, और चौथा है इसमें समकालीन मनोवैज्ञानिक। ठीक है, तो प्राचीन काल में कौन-कौन से थे विचारक? प्लेटो और अरस्तु थे। मत क्या था? मनोविज्ञान का विषय आत्मा का विज्ञान है। ठीक, मध्य युग, ठीक है, इसमें क्या था? मनोविज्ञान का विषय मन का विषय है। ठीक है, आधुनिक युग में William James, William Wundt, जेम्स सली, ठीक है, ये सब आगे। इन्होंने क्या बोला, मनोविज्ञान का विषय चेतना का विषय है। और समकालीन मनोवैज्ञानिक क्या बोलते हैं, B F Skinner, Pavlov, Woodworth और वाटसन, ये बोलते हैं मनोविज्ञान का विषय व्यवहार का विषय है, विज्ञान माना जाता है। ठीक है, thanks for watching this video. Channel को लाइक और सब्सक्राइब करें। मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मॉर्निंग में अपडेट कर दूंगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आप लोगों को मिलेंगे बाल विकास के। इसी तरीके से आप लोग अपना सहयोग बनाए रहें, मैं वीडियोस अपलोड करता रहूँगा। हिंदी भी आपको मिलेगी, हर एक सब्जेक्ट के आप लोगों को वीडियोस मिलते रहेंगे। कैसा लगा आपको वीडियो ये कमेंट में ज़रूर बताएं।